हेलो फ्रेंड, मैं हूं नितेश कुमार और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel smart CRP EP group Damchaj. आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताएंगे Googal Meet पे ऑनलाइन meeting को kaise Join करते हैं। आप हमारे वीडियो के अंत तक बने रहें। चलते हैं दोस्तों, हम सबसे पहले Googal Meet ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो है इधर हमारा दो ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे हमारा दो ऑप्शन दिया हुआ है, न्यू meeting और join with a code. New meeting का मतलब होता है अगर हम खुद का meeting ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो हम न्यू meeting पे क्लिक करके खुद का meeting ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। लेकिन आज हम आपको बता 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 रहे हैं कि हमें Googal Meet पे meeting को kaise Join करना है। organiser कोई दूसरा है, वो हमें प्रोवाइड करता है password, वो password को डाल करके हम इस meeting को kaise Join कर सकते हैं। तो हम जो है क्लिक करेंगे join with a code. Join with a code पे क्लिक करके जो है हमारा ऑप्शन आएगा। इधर हमारा ऑप्शन आ गया है enter the code provide by the meeting organiser. इसका मतलब होता है हमें वो कोड को इसमें डालना है जो हमें organiser द्वारा, organiser जो meeting को ऑर्गेनाइज कर रहा है उसके द्वारा जो हमें कोड को प्रोवाइड किया गया है उस कोड को हमें यहाँ पे जो देखिए यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है ना, उस कॉलम में हमें organiser द्वारा जो कोड को प्रोवाइड किया गया है उस कोड को हम यहाँ पे फिल करेंगे। चलते हैं इधर देखिए जो हमारा रेड कलर से जो पूरा घेरा किया गया है, रेड कलर से ये पूरा घेरा गया है रेड कलर से, वो हमारा क्या है, organiser द्वारा दिया गया कोड है। क्या है, जो हमें organiser ने दिया है वो कोड, वो कोड है। यहाँ पे लिखा हुआ है और open meet and enter the code, मतलब आप जो है Googal Meet के ऐप को ओपन कीजिए, उसके बाद जो है कोड के बाद जो भी लेटर है, कोड के बाद जो भी लेटर है वो लेटर को हमें डालना है। कहाँ पे, उस कॉलम में। देखिए इधर का कॉलम में यहाँ पे है ना, एक कॉलम में हमें उस कोड को फिल करना है जो वहाँ पे organiser द्वारा प्रोवाइड किया गया था। ये देखिए फिल कर रहे हैं, ये हम फिल कर लेंगे, जो भी हमारा कोड उधर दिया गया है वो कोड को हम फिल करेंगे।
कोड को फिल करने के बाद हमारा ऑप्शन देखिए उधर ज्वाइन, ज्वाइन का ऑप्शन दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, उस ज्वाइन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है देखिए इधर हम meeting को ज्वाइन कर लिए हैं। इधर जो है हमारा जो है आस्क टू ज्वाइन है, इस पर क्लिक करने के बाद जो है हम meeting को जो है पूरी तरह से क्या करेंगे, मतलब इधर हम अपना जो काम था वो कर दिए। उसके बाद प्रोवाइडर जो है जो हमको ऑर्गेनाइज किया है वो हमारा meeting को अप्रूव करेगा, वो ऐड करेगा हमको meeting में, तो उधर से वो ऐड कर देगा आपको। इतना तक करना है, आप meeting को ज्वाइन कर लीजिएगा। कहीं कोई दिक्कत हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम आपकी मदद के लिए हमेशा तैयार हैं। Thank you.